दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जो बिल्ली जो है वो विश्व में सबसे ज़्यादा पाले जाने वाला जानवर है? और क्या आप जानते हैं कि बिल्ली को हरा घास भी जो है वो लाल दिखाई देता है? अगर नहीं तो आज मैं इस वीडियो में आपको बिल्ली से रिलेटेड बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में बताऊंगा, जिनको शायद ही आप जानते होंगे और सुनकर आपको बहुत मज़ा आने वाला है, साथ ही साथ आपका ज्ञान भी बढ़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो। बिल्ली आपको घर के आसपास या अपने घर पे तो अक्सर मिल ही जाती होगी, पर आप ये नहीं जानते होंगे बिल्ली का और मनुष्य का लगभग पचानवे सौ वर्ष पुराना रिश्ता है। यानी कि बिल्ली को आज से साढ़े नौ हजार साल पहले से पाला जाता रहा है। जहां इंसान होते हैं वहां वहां बिल्लियां होती ही हैं। इसे एक सामाजिक जानवर भी कहा जाता है। यदि दुनिया की सबसे लोकप्रिय पालतू जानवर की बात करें तो जैसा मैंने आपको कहा है कि वो cat यानी कि बिल्ली ही है। विकासशील देशों की तुलना में विकसित देश जो हैं उनमें बिल्लियां ज़्यादा पालने का रिवाज है। अंग्रेजी भाषा में आप जानते ही होंगे कि बिल्लियों को पूसी cat के नाम से भी जाना जाता है। और सामान्यतः जो बिल्ली का जीवन काल है, यानी कि जो बिल्ली की उम्र है वो 12 से 15 साल तक ही होती है। और एक बहुत ही आश्चर्यचकित करने वाली बात है कि जो घर में बिल्ली पाली जाती है उसका जीवन काल दूसरी बिल्लियां जो कि जंगली बिल्लियां बाहर रहती हैं उनसे लंबा होता है। और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट शायद ही आपको पता हो कि बिल्ली को पानी से बहुत नफरत है। बिल्ली पानी को बिल्कुल पसंद नहीं करती, क्योंकि पानी में भीगने के बाद इसके फर जो हैं ठीक से अलग-अलग नहीं हो पाते। पर एक टर्किश वैन ब्रीड की बिल्ली है, वो पानी में तैरना भी पसंद करती है, यानी कि उसको बस पानी से नफरत नहीं है। तथा बिल्ली की दाईं और बाईं मूंछ जो है उसमें बारह-बारह बाल होते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है इसकी मूंछों के बारे में भी, जो मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। जो बिल्ली का दिमाग है इंसानों के दिमाग से 90% तक मेल खाता है और बिल्ली का जो डीएनए है वो 95% तक बाघ के डीएनए से मेल खाता है। पर एक मामले में 5% कम क्यों है? क्योंकि आपने डायलॉग तो सुना होगा कि इलाके कुत्तों के होते हैं पर, पर शेर के नहीं। पर बाघ यानी शेर तो हर इलाके में शेर ही बन के रहता है, पर बिल्लियों के साथ ऐसा नहीं है, क्योंकि बिल्ली जो अपने इलाके में जिस तरह से घूमती है उस तरह से वो दूसरी बिल्लियों के इलाके में नहीं घूमती, यानी कि अगर उसका अपना इलाका ना हो तो वो बहुत धीरे-धीरे चलती है। ये आपने अपने आसपास देखा भी होगा। दूसरा, बिल्ली पूरे दिन में लगभग 16 घंटे तक सोती है। आदमी तो 8 घंटे सोता है, बिल्ली डबल यानी कि 16 घंटे तक सोती है। इस तरह से ये अपने जीवन का दो तिहाई हिस्सा यानी कि 70% जिंदगी जो है सोने में ही बिता देती है, और शायद यही इसकी फुर्ती का भी राज है। और इसके पीछे एक साइंटिफिक रीजन भी है। बिल्लियों के ज्यादा सोने का एक कारण यह भी है कि सोते समय वह ग्रोथ हार्मोन्स जो हैं वो रिलीज करती है।
तथा बिल्लियों का जबड़ा दाएँ तथा बाएँ नहीं घूम पाता। जिस तरह से आप भैंस वगैरह को देखते हैं कि वो खाना चबाते समय अपने जबड़े को दाईं और बाईं तरफ भी घुमा लेती है, पर बिल्ली ऐसा नहीं कर पाती। इसी वजह से वह खाने का बड़ा टुकड़ा चबा नहीं पाती। बिल्ली की तीन पलकें होती हैं, यानी कि बिल्ली के तीन आईलिड्स होते हैं। तीसरी पलक एक छोटा गुलाबी और सफ़ेद त्रिकोण होता है जो उसकी आंखों के कोनों में देखा जा सकता है, आप उसको देख सकते हैं। और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि बिल्ली की दूर की दृष्टि की तुलना में बिल्ली की निकट की दृष्टि जो है वो अधिक तेज होती है और साथ ही साथ उसकी रात की देखने की दृष्टि भी बहुत तेज होती है। एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि जैसा मैंने आपको पहले बताया, बिल्ली जो है वो रंगों को ठीक ढंग से नहीं पहचान पाती, यहाँ तक कि जो हरा घास है वो भी बिल्ली को लाल ही दिखाई देता है। तथा बिल्ली भी इंसानों की तरह लेफ्ट और राइट हैंडेड भी होती है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि जैसे हम लेफ्ट हैंडेड और राइट हैंडेड होते हैं, उसी प्रकार बिल्ली भी लेफ्ट हैंडेड और राइट हैंडेड होती है। आप अक्सर देख सकते होंगे कि कुछ बिल्लियां अगर खुजली करती हैं तो राइट हैंड से करती हैं और कुछ बिल्लियां जो है खुजली करती हैं तो अपने लेफ्ट हैंड का प्रयोग करती हैं। बिल्ली की सूंघने की क्षमता जो है वो बहुत ज़्यादा होती है, यहाँ तक कि इंसानों की तुलना में बिल्ली जो है चौदह गुना तेज उसकी सूंघने की क्षमता होती है। और बिल्ली के पीछे के पैरों में चार पंजे होते हैं और आगे के पैरों के पांच पंजे होते हैं, जबकि इंसानों के पैरों के तथा हाथों की पांच पांच ही उंगलियां होती हैं, पर बिल्ली के मामले में ऐसा नहीं है। और सबसे आश्चर्यचकित बात कि इंसानों की तरह बिल्ली को पूरे शरीर में पसीना नहीं आता। बिल्ली को सिर्फ पंजों पर ही पसीना आता है, उसके शरीर के अन्य किसी भाग पर भी उसे पसीना नहीं आता। जहां इंसानों का दिल एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है, वहीं बिल्ली का दिल एक बार में 110 से लेकर 140 बार धड़कता है। एक वयस्क बिल्ली के तीस दांत होते हैं, यानी कि अगर कोई उसको घुसा पड़ेगा तो उसके बत्तीस दांत नहीं टूटेंगे, तीस दांत टूटेंगे, जबकि इंसानों को घुसा पड़े तो उसके बत्तीस दांत टूटते हैं। बिल्लियों के दोनों कानों में बत्तीस मांसपेशियां होती हैं जो उनके बाहरी कानों को कंट्रोल करती हैं, जबकि इंसानों के कानों में केवल छह मांसपेशियां होती हैं। और बिल्ली की लचीली मांसपेशियों के कारण ही बिल्ली अपने कानों को 180 डिग्री तक घुमा सकती है, जबकि इंसान ऐसा नहीं कर पाते। तथा बिल्ली अपने दोनों कानों को एक साथ अलग-अलग दिशा में भी हिला सकती है। तथा बिल्ली का शरीर बहुत लचीला होता है। बिल्ली जो है पैंसठ मीटर की ऊंचाई से गिरने के बाद भी चोट नहीं लगती, जबकि आदमी जो है पाँच सात फुट से भी गिर जाए तो उसकी हड्डी पसली एक हो जाती है। बिल्ली की रीढ़ की हड्डी में तिरपन जोड़ होते हैं, यानी कि 53।
जो उसकी पीठ को काफ़ी लचीला बना देते हैं, जबकि इंसानों की रीढ़ की हड्डी में सिर्फ चौंतीस जोड़ ही होते हैं। अब जो मैंने आपको पहले बताया था कि बिल्ली की मूछों के बारे में बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है। बिल्ली अपनी मूछ का इस्तेमाल उस समय खुद का अपना संतुलन बनाने में करती है जब वह कूदती है या संकरे रास्तों पर चलती है। बिल्ली में एक अतिरिक्त ऑर्गन पाया जाता है जिसके द्वारा वह वायु में उपस्थित गंध का स्वाद तक ले सकती है। इसलिए बिल्लियां कई बार अपना मुंह खोलकर आपको देख रही होती हैं। इसका मतलब है कि वो उस गंध के थ्रू या उस खुशबू के थ्रू स्वाद भी ले रही है बिना खाए हुए। बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है ये भी। बिल्ली की सुनने की शक्ति बहुत ही तीव्र होती है, जहां तक कि बिल्ली चौंसठ किलो हर्ट्ज तक की आवाज़ भी सुन सकती है, जबकि इंसान सिर्फ ट्वेंटी यानी कि बीस किलो हर्ट्ज तक की ही आवाज़ सुन सकते हैं। और बिल्लियां अपना भोजन चबाती ही नहीं है, बल्कि बिना चबाए ही निगल जाती हैं और उनको अपने पेट में ही पचा लेती हैं। जिस तरह मनुष्य के फिंगरप्रिंट्स यानी कि उंगलियों के निशान यूनिक होते हैं, यानी कि हर मनुष्य के फिंगरप्रिंट अलग-अलग होते हैं, उसी तरह बिल्लियों की नोज प्रिंट भी यूनिक होती है, यानी कि जितनी भी संसार में बिल्लियां हैं उनके नोज का प्रिंट जो है वो अलग-अलग होता है। बिल्लियां अपने मालिक की आवाज़ पहचान लेती हैं, जैसा कि कुत्ते पहचानते हैं, पर बिल्लियां कुत्तों से थोड़ी सी अलग हैं। अगर वो अपने मालिक की आवाज़ सुन भी लेती हैं पर उसकी तरफ ध्यान नहीं देती, जबकि कुत्ता इसके बारे में बहुत सजग रहता है। तथा बिल्लियां 30 मीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकती हैं और बिल्लियों में अल्ट्रासोनिक साउंड सुनने की भी क्षमता होती है। जानते हैं दोस्तों कि बिल्ली म्याऊं क्यों बोलती है? म्याऊं बोलना बिल्ली की भाषा नहीं है। बिल्ली म्याऊं का इस्तेमाल इंसानों से संवाद करने के लिए करती है और वह कभी दूसरी बिल्ली से म्याऊं कहकर बात नहीं करती। वो कई कई और आवाज़ों में अपने साथ की बिल्लियों से संवाद करती हैं, जबकि म्याऊं सिर्फ वो इंसानों से ही संवाद करने के लिए करती हैं। तथा मादा बिल्लियां अपना दायां पंजा ज़्यादा चलाती हैं, जबकि नर बिल्लियां यानी कि मेल बिल्ली जो होती है वो अपना बायां पंजा ज़्यादा चलाती हैं। और एक बहुत ही आश्चर्यचकित तथा कमाल का बिल्लियों में एक फैक्ट है कि बिल्लियों में कंपन को भांप लेने की क्षमता बहुत ज़्यादा होती है। यहाँ तक कि अगर कहीं पर भूकंप आने वाला होता है तो बिल्लियां जो है 10 मिनट पूर्व ही भूकंप को भांप लेती हैं। तथा बिल्लियां अपनी ऊंचाई से 13 गुना ऊंची छलांग लगा सकती हैं। और इंसानों को तो आपने मिमिक्री करते हुए सुना होगा, यानी कि अलग-अलग तरह की आवाज़ें निकालते हुए, लेकिन बिल्लियों से ज़्यादा इंसान में ये क्वालिटी नहीं है। बिल्लियां 100 तरह की आवाज़ें निकाल सकती हैं, वहीं कुत्ता मात्र 10 तरह की आवाज़ें ही निकाल पाता है। बिल्ली एक स्तनधारी है जो मीठे का स्वाद नहीं ले पाती, यानी कि बिल्ली को अगर मीठा खिलाया जाए तो उसको फीका ही लगता है। और जो लोग बिल्लियां पालने के शौकीन हैं उनके लिए ये फैक्ट बहुत काम आने वाला है कि गलती से या भूल कर भी बिल्लियों को अदरक, लहसुन, प्याज, कच्चे आलू, टमाटर या चॉकलेट मत खिला देना, क्योंकि ये सब चीज़ें बिल्लियों के लिए जहर के समान होती हैं, यानी कि उनको बहुत नुकसान पहुंचा सकती हैं अगर बिल्लियों के पेट में इनमें से कोई चीज़ भी चली जाए। तो ये थे दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग कुछ फैक्ट्स बिल्लियों के बारे में। अभी बिल्लियों के बारे में और भी बहुत मज़ेदार और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं, क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। अगर आप इस वीडियो को पसंद करेंगे तो बिल्लियों के बारे में मैं और भी बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट जो है इसके वॉल्यूम टू में बनाकर डाल दूंगा। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो एक लाइक अवश्य कर दीजिएगा और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और बेल आइकॉन दबाकर ऑल का बटन दबाना तो हरगिज़ मत भूलिएगा, क्योंकि अगर ऐसा नहीं करेंगे तो अगली वीडियो की आपको नोटिफिकेशन ही नहीं मिलेगी, तो इसलिए इसको अवश्य कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।